हेलो फ्रेंड्स, आज हम माइक्रोसॉफ्ट excel में मोबाइल्स में ऑफिस सॉफ्टवेयर का यूज करके एक एम्प्लॉय टेबल्स को क्रिएट करेंगे। इसके लिए मैंने ऑफिस सॉफ्टवेयर को ओपन किया है, प्लस बटन पर क्लिक किया है यहाँ से, और यहाँ से हमने excel पर और ब्लैंक वर्कबुक, ठीक है, ब्लैंक वर्कबुक पर क्लिक किया है। तो ये देखिए हमारी excel की एक स्क्रीन आ जाएगी। सबसे पहले हमें क्या लिखना होगा, टाइटल, ठीक है। टाइटल मैंने यहाँ पर क्या लिखा है, एम्प्लॉय रिकॉर्ड, ठीक है, employ record, employ record देखिए यहाँ पर मैंने मेंशन किया, राइट। अब हम थोड़ा सा स्कोरर को डाउन करेंगे, राइट। यहाँ पर मैंने क्या लिखा है, एम्प्लॉय कोड। इसके लिए सबसे पहले हम एम्प्लॉय लिखते हैं, यहाँ पर ये सिंबल्स लगाएंगे और यहाँ पर मैंने क्या लिख दिया है, employ code, right. Second number पे अब मैंने यहाँ क्या लिखा है, नेम ऑफ एम्प्लॉय, ठीक है। आप अपने हिसाब से जैसे टेबल्स बनाना चाहते हो उसके हिसाब से लिख सकते हैं, नेम ऑफ एम्प्लॉय, ठीक है, नेम ऑफ एम्प्लॉय, राइट। इसके बाद नेक्स्ट में मैंने क्या लिखा है, नेक्स्ट बॉक्स में डिपार्टमेंट, डिपार्टमेंट लिखा है। नेक्स्ट हमने लिखा है सिटी, राइट। सिटी के बाद लिखा है सैलरी, क्योंकि हम एम्प्लॉय की टेबल बना रहे हैं इसीलिए, ठीक है, सैलरी, राइट। अब हमें क्या करना है, इसको कंप्लीट जो हमारी टेबल है इसको हम इस रेंज को हम सिलेक्ट करेंगे, राइट। यहाँ एरो बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर देखिए थोड़ा सा हम जाएंगे, इसकी विड्थ को थोड़ा सा ज़्यादा कर देंगे। यहाँ पर देखिए बॉर्डर है, फिल है, font colour, margin, wrap text, number format, format cell size, ठीक है। यहाँ पर हम जो कॉलम की विड्थ है इसको थोड़ा सा इंक्रीज कर देते हैं, जिसे मैंने यहाँ पर दे दिया है 15, ओके। ये देखिए हमारी कॉलम की विड्थ इंक्रीज हो गई है, राइट। थोड़ा सा हम यहाँ पर भी इस तरीके से अभी हम इसको बढ़ा सकते हैं, थोड़ा सा मूव करके अपने हिसाब से यहाँ से भी हम सेट कर सकते हैं। देखिए अब हमें क्या करना है, जो हमारी ये वाली टेबल्स है, ये रेंज, इस रेंज को हम कंप्लीट को सिलेक्ट करेंगे सैलरी तक, राइट। और यहाँ पर हम एरो बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ से देखिए मैंने बोल्ड करा है, साइज़ को थोड़ा सा इसको इंक्रीज कर दिया है, राइट। इसके बाद कलर भी दे सकते हैं हम अपने हिसाब से। यहाँ पर मैंने किया है मर्ज एंड सेंटर, और मर्ज एंड सेंटर के बाद यहाँ से मैंने बॉर्डर में, बॉर्डर में मैंने ये बॉर्डर को सिलेक्ट किया है। ये देखिए हमारा टाइटल्स हो गया, एम्प्लॉय रिकॉर्ड्स। अब जो हमारी ये वाली रेंज है इसको हम थोड़ा सा सिलेक्ट करेंगे। ये देखिए जो हमारी ये है, इतना मैंने सेलेक्ट किया है। इसको भी हम थोड़ा बोल्ड कर देते हैं। बोल्ड करने के बाद हमने क्या किया, इसको भी हमने बॉर्डर दे दिया है।
बॉर्डर। सबसे पहले हम बॉर्डर में ये वाला बॉर्डर देंगे जिसमें चारों तरफ बॉर्डर आ रहे हैं। इसके बाद कॉर्नर का देंगे, इसके डार्क लाइन हमारी आ जाए, राइट। ये देखिए हमारा बॉर्डर आ गया। साइज हम थोड़ा सा इंक्रीज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं अपने हिसाब से, राइट। ये देखिए हमने कम करना चाहते हैं तो हम यहाँ से इसको कम भी कर सकते हैं, जितना हम देना चाहते हैं उतना हम दे देंगे। इसके बाद हम यहाँ पर टेबल्स को हमें फिल करना है। कलर देना चाहते हैं तो हम इसको सिलेक्ट करके कलर भी दे सकते हैं। ये देखिए यहाँ से हम फिल कलर से कोई भी कलर यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं अपनी चॉइस के हिसाब से, राइट। और इसके बाद हम यहाँ पर अब टेबल को फिल करने जा रहे हैं, राइट। सबसे पहले मैंने क्या फिल किया है, एम्प्लॉय का कोड, राइट। अपने हिसाब से आप कोई भी कोड फिल कर सकते हो, राइट। ये देखिए, ये देखिए कोड फिल किया है, राइट। इसके बाद नेक्स्ट हमने ये देखिए, राइट। अब देख-, देखिए यहाँ पर जैसे मैंने ये फिल कर दिया, फोर कोड्स यहाँ पर फिल किया, एंटर किया है। ये देखिए फाइव तक यहाँ पर कोड्स को फिल किया है। अब हम यहाँ पर एम्प्लॉय का नेम फिल करेंगे, अपने हिसाब से आप नेम फिल कर देना, ठीक है। एंटर किया है। नेक्स्ट हमने कुछ भी यहाँ पर हम नेम डाल सकते हैं, राइट, किसी भी लेटर से, जिसकी भी हम रिकॉर्ड फिल कर रहे हैं उसी के हिसाब से हम क्या कर देंगे, यहाँ पर नेम को फिल कर देंगे। ये देखिए इसके बाद हमें क्या फिल करना है, डिपार्टमेंट, राइट। इस डिपार्टमेंट के लिए डिपार्टमेंट पे हम कर्सर रखेंगे, राइट। जो भी हमारा डिपार्टमेंट है इसका उसको हम फिल कर देंगे क्योंकि हम एम्प्लॉय की टेबल को क्रिएट कर रहे हैं। ये देखिए नेक्स्ट, ये देखिए जो भी एम्प्लॉयमेंट, जो भी हमारे डिपार्टमेंट है उसी को मैंने यहाँ पर फिल किया है, फाइनेंस और मार्केटिंग, ठीक है। और टेबल में मैंने आप जित कितने भी रिकॉर्ड रख सकते हो अपने अकॉर्डिंग, राइट। इसके बाद हम सिटी को फिल करेंगे, राइट। जैसे मैंने यहाँ पर फिल किया है न्यू दिल्ली, ठीक है। हम सेम सिटी भी रख सकते हैं, राइट, अपने हिसाब से, राइट, और अलग-अलग भी रख सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर अब दिया है चेन्नई, राइट, एंटर किया है। और इसके बाद नेक्स्ट दिया है मुंबई, इसके बाद एंटर किया है। इस तरीके से हम किसी भी टाइप की एम्प्लॉय टेबल्स को यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। ये देखिए अब हमने यहाँ पर क्या दिया है, सैलरी। सैलरी को फिल करने के बाद एंटर करेंगे। ये देखिए, ये देखिए जो भी हम सैलरी फिल करना चाहते हैं वो हम यहाँ पर फिल कर देंगे।
अपने हिसाब से, राइट। ये देखिए, ये हमने सैलरी फिल कर दी। अब हमें इसकी सेटिंग्स करनी है थोड़ा सा। इस रेंज को भी हम क्या करेंगे, सेलेक्ट कर लेंगे, जो हमारी ये रेंज है। इस रेंज को भी मैंने सेलेक्ट किया, राइट। ये देखिए, अब हम इस बटन पे आएंगे, यहाँ से हमने इसको बोल्ड कर दिया है, यहाँ से हमने इसको बॉर्डर दिया है और एक बॉर्डर मैंने ये डार्क वाला भी दिया कि चारों तरफ एक बॉर्डर लग जाए, राइट। इस बॉर्डर को देने के बाद हम यहाँ पर अगेन साइज पे आएंगे, जहाँ से हमने फॉर्मेट सेल साइज पे क्लिक किया था, राइट। और यहाँ से अब पहले हमने कॉलम की विड्थ को चेंज किया था, अब हम क्या चेंज कर रहे हैं, रो की हाइट। ये देखिए, ओके कर देंगे। जैसे मैंने यहाँ पर दिया है 25, ये देखिए अपने हिसाब से हम दे सकते हैं, राइट। इसके बाद सेटिंग करने के बाद जो हमारा ये वाली रेंज है, इस रेंज को मैंने सेलेक्ट किया है, राइट। और हमने यहाँ से इसको क्या दे दिया है कि ये हमारा सेंटर में रहे, राइट। ये देखिए सेंटर में एक जो हमारी सैलरी वाली रेंज है, इसको भी मैंने सेलेक्ट करके क्या दे दिया है, सेंटर में दे दिया है, राइट। अब हमें क्या करना है, इसमें टोटल दिखाना है कि हमारी टोटल कितनी सैलरी है और मैक्सिमम कितनी है, राइट। हमने यहाँ पर क्या दिखा दिया है, टोटल, राइट। टोटल शो करेंगे यहाँ पर हम। ये देखिए यहाँ कर्सर रख के यहाँ पर रखेंगे पहले, और यहाँ पर मैंने क्या लिख दिया है, टोटल, मैक्सिमम और मिनिमम, ठीक है। टोटल सैलरी, मैक्सिमम और मिनिमम, राइट। इसको थोड़ा सा हम सेलेक्ट करके बॉर्डर दे देते हैं, ठीक है। हम ये देखिए इतना सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से जो हम बॉर्डर देंगे, अब ये देखिए बॉर्डर में जाके ये मैंने कॉर्नर वाला बॉर्डर दिया है, राइट। और थोड़ा सा इसको हम बोल्ड कर देंगे। इसकी जो हमारी साइज है सेल की रेंज, फॉर्मेट, ये देखिए फॉर्मेट सेल साइज, इसकी रो की हाइट हम अगेन 25 दे देंगे साइज सिमिलर रखने के लिए, राइट। ये देखिए इस तरीके से। और थोड़ा सा फ़ॉन्ट का हम साइज भी इंक्रीज कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है, अपने हिसाब से जो हम फ़ॉन्ट का साइज यहाँ से बैक कर देंगे और यहाँ से साइज को थोड़ा सा इंक्रीज कर देंगे, राइट। और कलर देना चाहते हैं तो हम फिल का कलर भी दे सकते हैं अपने हिसाब से, राइट। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर टोटल दिखाना है। टोटल दिखाने के लिए हम फॉर्मूले का यूज करेंगे, ठीक है। यहाँ कर्सर रखेंगे और जो हमारे फॉर्मूला है टोटल का, उसको हम यहाँ पर यूज करेंगे। यहाँ से थोड़ा बैक कर देंगे पहले और यहाँ से नंबर्स ले लेंगे।
ये नंबर्स में इज इक्वल टू हमने यहाँ पर मैक्सिमम दिया था तो हम यहाँ क्या लिखेंगे मैक्सिमम, और रेंज क्या है हमारी यहाँ पर टोटल करने की बी फाइव से ई फाइव से लेकर ई नाइन तक। ई फाइव पहले हम ब्रैकेट लगाएंगे यहाँ पर हम, ठीक है, ले लिया हमने E five colon E nine, right, और हम यहाँ पर एंटर कर देंगे। देखिए हमारा मैक्सिमम निकल के आ गया यहाँ पर, और यहाँ पर हम सम करेंगे, फॉर्मूला लगाएंगे, is equal to का सिंबल्स लगाएंगे पहले, ये देखिए इज इक्वल टू का सिंबल्स, और यहाँ से हम सम का फॉर्मूला लगाएंगे। सम का फॉर्मूला लेने के बाद अगेन हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, रेंज। रेंज क्या आती है हमारी ई फाइव से लेकर ई नाइन तक, राइट, ई नाइन तक। और इसके बाद हम यहाँ से राइट के बटन पे क्लिक कर देंगे। देखिए हमारा टोटल निकल के आ गया। इसी तरीके से हम यहाँ पर मिनिमम निकाल लें, मिनिमम सैलरी, राइट। तो इसके लिए हम मिनिमम फंक्शंस का यूज करेंगे। अगेन हम ई फाइव से लेकर ई नाइन, ठीक है, और यहाँ राइट के बटन पर क्लिक कर देंगे। ये देखिए मैक्सिमम, मिनिमम और टोटल हमारी सैलरी यहाँ पर निकल के आ गई है। इस तरीके से बिल्कुल सिंपल फंक्शंस का यूज करके हमने माइक्रोसॉफ्ट excel में मोबाइल में एक एम्प्लॉय की टेबल्स को क्रिएट किया है। देखिए इस तरीके से, राइट। मोबाइल्स में आप कोई भी software, W P S office software या ऑफिस सॉफ्टवेयर का यूज करके जो इसके फॉर्मेटिव के फंक्शंस है और जो फॉर्मूले इनका यूज करके आप एक टेबल्स को क्रिएट कर सकते हो। Thank you for watching my video.